सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे भारतीय सेना की एक और नई भर्ती के बारे में, Army 10+2 Technical Entry Scheme के बारे में। आपको बता दें नई भर्ती आपके लिए आ चुकी है। TES 49 Course का नोटिफिकेशन आ चुका है, शॉर्ट में डिटेल जारी कर दी गई है। तो आज हम इन भर्ती की कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं, कौन अप्लाई कर सकता है कौन नहीं। तो प्लीज़ वीडियो अंत तक देखना, इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नहीं हो पहली बार आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। अब बात करते हैं इन भर्ती के बारे में, शॉर्ट में डिटेल जारी कर दी गई है। और आपको बता दें जुलाई 2023 वाला कोर्स रहने वाला TES Technical Entry Scheme 49 वाला कोर्स है। और हम आपको बता दें दोस्तों 15 नवंबर से आप अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। और फॉर्म की फ़ीस सभी के लिए बिल्कुल शून्य है, आप किसी भी कैटेगरी से आते हो, जनरल, OBC, SC, ST सभी के लिए बिल्कुल शून्य है। और इसका लास्ट डेट है दोस्तों 14 दिसंबर, तो एक महीना आपको मिलेगा। आप फॉर्म आराम से फिल करना। और किस प्रकार अप्लाई करना, अप्लाई करने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, इसके लिए अलग से वीडियो बना देंगे, ठीक है। अब आगे बात करते हैं दोस्तों, अप्लाई करने के लिए आपकी एज क्या होना चाहिए। तो ध्यान दीजिए, शॉर्ट में डिटेल हम आपको दे देते हैं। दोस्तों अप्लाई करने के लिए आपकी एज साढ़े सोलह साल से लेकर साढ़े उन्नीस साल के बीच होनी चाहिए, ठीक है। अभी दोस्तों नोटिफिकेशन आया नहीं है पूरा, ठीक है, शॉर्ट में डिटेल जारी की गई है। बाकी दोस्तों शॉर्ट नोटिफिकेशन आपको Telegram पर मिल जाएगा। अभी तक आपने Telegram ज्वाइन नहीं कर रखा है तो ज्वाइन कर लेना, कोई भी अपडेट आता है तो सबसे पहले जान के आपको Telegram पर मिलती है। तो आप Telegram पर जाना, सर्च करना GeeStudy, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना। और वहाँ पर दोस्तों आपको शॉर्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो यदि आपकी एज साढ़े सोलह साल से लेकर साढ़े उन्नीस साल के बीच है तो आप अप्लाई कर पाएंगे TES 49 Course के लिए, ठीक है। और दोस्तों अप्लाई करने के लिए आप 10+2 पास होने चाहिए, जैसे कि हम आपको पहले बता दिया था 10+2 लेवल से भर्ती है। और दोस्तों 12वीं क्लास में आपकी 60% होना चाहिए मिनिमम, और वो भी पीसीएम में। दोस्तों केवल पीसीएम वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपके पास साइंस साइड है तभी दोस्तों आप Technical Entry Scheme के लिए अप्लाई कर पाएंगे। 60% आपकी होने चाहिए मैथ, फिजिक्स और केमिस्ट्री सब्जेक्ट में, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं मिनिमम 60% आपका होना चाहिए, ठीक है। और दोस्तों एक कंडीशन और इसमें रख दी गई है दोस्तों, यदि आपने जेईई मेन का 2022 में एग्जाम दिया है, केवल वही बच्चे अप्लाई कर पाएंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं, ठीक है। ये मेंशन कर दिया, जिन्होंने भी दोस्तों जेईई मेन का एग्जाम दिया है उनके लिए एक गोल्डन मौका है। हम आपको बता दें इन भर्ती में ना आपका एग्जाम होगा ना आपकी दौड़ होने वाली है, केवल दोस्तों आपका होगा इंटरव्यू, ठीक है, एसएसबी आपका होने वाला है। तो शायद ही ऐसा मौका आपको मिलेगा। तो जिन्हों का भी 60% है पीसीएम में दोस्तों, वो अप्लाई जरूर करना, क्योंकि दोस्तों एक गोल्डन आपको मौका मिल रहा है Indian Army ज्वाइन करने का और ऑफिसर बनने का। ऐसा मौका दोस्तों बार बार आपको नहीं मिलेगा। कमेंट करके बताइए कि आपकी पीसीएम में कितनी परसेंट है और आपने जेईई मेन का एग्ज़ाम दिया है या नहीं। यदि दोस्तों आपने जेईई मेन में अप्लाई किया था, एग्ज़ाम दिया है दोस्तों, उनके लिए तो सुनहरा मौका आ चुका है, ठीक है, अप्लाई जरूर करना। जैसे कि आप जानते हैं नई भर्ती आपके लिए आ चुकी है TES 49 Course की, ठीक है। अभी दोस्तों फुल नोटिफिकेशन आया नहीं है, शॉर्ट में डिटेल जारी की गई है, हम आपको बता चुके हैं। Age आपका साढ़े सोलह साल से लेकर साढ़े उन्नीस साल के बीच होना चाहिए। जिन्होंने भी जेईई मेन का एग्ज़ाम दिया है, पीसीएम में साठ परसेंटेज है या उससे ज़्यादा परसेंटेज है, फिर तो आप अप्लाई कीजिए, ठीक है। तो ऑलमोस्ट सब कुछ जानकारी हमने आपको दे दी है, डिटेल जारी कर दी गई है और दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं पंद्रह नवंबर से, ठीक है दोस्तों। और किस प्रकार अप्लाई करना होगा उसके अलग से वीडियो बना देंगे। चौदह दिसंबर इसका लास्ट डेट रहने वाला है और सभी अप्लाई कर सकते हैं, आप किसी भी कैटेगरी से आते हो और सभी के लिए फॉर्म की फ़ीस बिल्कुल शून्य है, ठीक है। आवेदन आप कर सकते हैं फ्री में। तो जानकारी हम आपको दे चुके हैं Technical Entry Scheme 49 Course की, ठीक है। नोटिफिकेशन आपके लिए आ चुका है, शॉर्ट में डिटेल आ गई है। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही था, हमने आपको बता दिया। और जब दोस्तों फुल नोटिफिकेशन आ जाएगा इसके लिए अलग से वीडियो बना देंगे, ठीक है, कंप्लीट जानकारी आपको दे देंगे। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आता है तो भाई लाइक जरूर कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर नहीं हो पहली बार आई हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखो। जय हिंद।